हेलो दोस्तों, स्वागत आप सबका आपके ही अपने यूट्यूब चैनल पर। आज दिल्ली और पंजाब के बीच में आईपीएल का बत्तीसवां मैच खेला जाएगा और यह मैच मुंबई के ब्रेबॉर्न स्टेडियम में खेला जाएगा, जो कि शाम को साढ़े सात बजे स्टार्ट होगा। इस मैच में प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है, कौन से प्लेयर हमारे लिए बेस्ट पिक हो सकते हैं, कैप्टन और वाइस कैप्टन हमें किसे बनाना है, कौन सा प्लेयर किस प्लेयर को आउट करेगा और क्या हमारा प्रेडिक्शन होगा, सारी बातें हम इस video में डिस्कस करेंगे। और यहाँ पर मैं आपके लिए चार प्रेडिक्शन लेकर आया हूँ। इन्हीं चार प्रेडिक्शन में से आपको सिर्फ कैप्टन और वाइस कैप्टन चेंज करके अपनी मल्टीपल टीम बनानी। और इसमें मैंने एक मेगा grand league की टीम भी ब-, बनाई है, उसमें भी आपको बस थोड़ा सा चेंज करके अपनी Dream11 की टीम बनानी है। और दोस्तों पिछला मैच हमारा ज़बरदस्त गया था, सिर्फ फिंच ने हमारा गेम बिगाड़ दिया था, क्योंकि फिंच एक ऐसा प्लेयर है जो कि इंटरनेशनल में तो अच्छा खेलता है, लेकिन प्राइवेट ये लीग होती है इनमें फ्लॉप जाता है, लेकिन इस मैच में वो अच्छा कर गया। तो होता है कभी-कभी ऐसा। और अब हम अपनी Dream11 की टीम बनाते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास विकेट कीपर सेक्शन में चलते हुए तो यहाँ पर ऋषभ पंत है, जॉनी बेरिस्टो है और यहाँ पर जय शर्मा है, टिम शेफर्ट है और पाँच पाँच यहाँ पर विकेट कीपर हैं। पांचों विकेट कीपर इस मैच में खेल सकते हैं, ऋ-, ऋषभ पंत, जॉनी बेरिस्टो, जय शर्मा, टिम शेफर्ट और यहाँ पर ये प्लेयर पी सिंह। ये प्लेयर मयंक अग्रवाल की जगह खेल सकता है अगर मयंक अग्रवाल इस मैच में उपलब्ध नहीं, नहीं हुआ तो, क्योंकि पिछले मैच में वो इंजर्ड हुआ था। अगर मयंक अग्रवाल नहीं खेलता तो उसकी जगह ये खेलेगा और ओपनिंग करेगा। तो यहाँ से हम दो विकेट कीपर के साथ जाएंगे, ऋषभ पंत जो कि ड्रीम प्लेयर होगा, उसके बाद बे-, जॉनी बेरिस्टो जो कि प्लेयर तो बहुत शानदार है लेकिन अभी करंट फॉर्म इसकी अच्छी नहीं है। उसके बाद जय शर्मा, अगर पंजाब पहले बैटिंग करे तो आप जय शर्मा को ज़रूर ट्राई करना। और टिम शेफर्ड भी अभी अच्छी फॉर्म में नहीं है तो इस मैच में टी शेफर्ड भी खेल सकता है। तो यहाँ से हम अभी के लिए ऋषभ पंत के साथ जाएंगे, एक ही विकेट कीपर के साथ। अगर पंजाब पहले बैटिंग करे तो जय शर्मा के साथ जा सकते हो। अब डेविड वार्नर आपको लेना ही लेना है, उसके बाद शिखर धवन है तो इसे भी आपको लेना है। मयंक अग्रवाल अगर खेलता है इस मैच में तो आपको ट्राई करना है, अदरवाइज इसको ड्रॉप कर सकते हो। उसके बाद पृथ्वी शॉ है और उसके बाद कोई खास नहीं है। आर पावल अगर दिल्ली पहले बैटिंग करे तो आप इस प्लेयर को भी ट्राई कर सकते हो, लेकिन grand league के लिए, स्मॉल लीग में आप इसको ट्राई मत करना। अब दोस्तों पृथ्वी शॉ एक ऐसा प्लेयर है, या तो जल्दी आउट हो जाएगा या फिर अगर पावर प्ले में खेल गया तो ये ड्रीम प्लेयर का हिस्सा बन जाएगा। तो इसको आप रोटेट करके अपनी टीम में ट्राई करते रहना। और हाँ, पृथ्वी शॉ को अगर आप टीम में लेना है तो राहुल चहर को ज़रूर ट्राई करना, क्योंकि राहुल चहर ही इसको आउट करेगा जब ये तीस चालीस रन बना देगा। तो ये आपको इस तरह से प्रेडिक्शन करना है। तो अभी के लिए मैं पृथ्वी शॉ को ड्रॉप कर रहा हूँ। अब यहाँ से ऑलराउंडर सेक्शन में चलते हैं। लिविंग स्टोन ज़रूर लेना है, पिछले मैच में अच्छा खेला था। उसके बाद अक्षर पटेल, दिल्ली बैटिंग करे तो इस प्लेयर को ले सकते हो। ओडेन स्मिथ है और ललित यादव, अगर दिल्ली पहले बैटिंग करे तो इस प्लेयर को आपको ज़रूर ट्राई करना। सिलेक्शन परसेंटेज सिर्फ उन्नीस है, प्लस आपको बॉलिंग भी करते हुए दिखाई दे सकता है। अब बात करते हैं बॉलिंग सेक्शन में, तो कुलदीप यादव है, राहुल चहर है। तो राहुल चहर का मैंने आपको बताया था इस पे इस मैच में कोई ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं होगा, क्योंकि ओपोनेंट टीम में डेविड वार्नर है, ऋषभ पंत है, दोनों लेफ्ट हैंडर है, तो इस वजह से ये शायद एक से ज़्यादा विकेट नहीं निकाले, इसलिए ग्रैंड लीग में आप इसको ड्रॉप कर सकते हो। तो यहाँ से हम रबाडा को ट्राई करेंगे। अगर पंजाब पहले फील्डिंग करती है तो उसके आप डेथ में जो बॉलिंग करें उसको ज़रूर ट्राई करना। अब शार्दुल ठाकुर चाहे बैटिंग आई या फील्डिंग आई, इस प्लेयर को तो आपको लेना ही लेना है। उसके बाद खलील अहमद है, अगर दिल्ली फील्डिंग करे तो इस प्लेयर को भी ले सकते हो। और यहाँ पर ए सिंह, इस प्लेयर का सिलेक्शन परसेंटेज देखिए, सिर्फ चार परसेंट लोगों ने इसको सिलेक्ट किया, पता नहीं क्यों इतना कम सिलेक्शन है इसका। और हर मैच में आपको विकेट की विकेट भी निकाल कर देता है, तो इसको भी आपको ट्राई करना है, चाहे ग्रैंड लीग हो या स्मॉल लीग हो। तो यहाँ से हम हमारे नौ प्लेयर हो गए। अब यहाँ पर आप कुलदीप यादव है और दूसरा चाहो तो आप विकेट कीपर सेक्शन में से जितेश शर्मा को ले सकते हो या फिर पृथ्वी शॉ को। अब हम अपना प्रीव्यू देख लेते हैं। तो दोस्तों ये हमारा प्रीव्यू है। अब इसमें हमें थोड़ा सा चेंज करना है। मयंक अग्रवाल की जगह आपको पृथ्वी शॉ को ट्राई करना है, यहाँ पर पृथ्वी शॉ को, या फिर जय शर्मा की जगह आप पृथ्वी शॉ को ट्राई कर सकते हो। लेकिन अगर पृथ्वी शॉ को आपको ट्राई करना है तो आपको यहाँ पर राहुल चहर को ज़रूर ट्राई करना है। तो इस तरह से आपको प्रेडिक्शन करना है। अब दोस्तों हम उन चार टीम पर चलते हैं और उन्हीं चार टीम में से हम अपनी Dream11 की मल्टीपल टीम बनाएंगे। और दोस्तों फाइनल टीम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, जिसका लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, नहीं तो सर्च करके हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हो। और फ्री टीम देता हूँ, हमारे नाम की फेक चैनल है, इसलिए आप लिंक को ज़रूर देख लेना। अब हम एक एक करके चार टीम को ओपन करते हैं। ये हमारी पहली टीम है। इस टीम में वार्नर को मैंने कैप्टन बनाया है, शिखर धवन है और यहाँ पर मयंक अग्रवाल को मैंने ड्रॉप किया है। और मयंक अग्रवाल को ड्रॉप किया तो मैंने यहाँ पर खलील अहमद को ट्राई किया है। और यहाँ पर अब दोस्तों यहाँ पर आप राहुल चहर को भी ट्राई कर सकते हो, क्योंकि आपके पास पाँच क्रेडिट बचा हुआ है, तो ए सिंह की जगह ए सिंह या फिर रबाडा, इन दोनों की जगह आप राहुल चहर को ट्राई कर सकते हो, क्योंकि मैंने यहाँ पर पृथ्वी शॉ को ट्राई किया। अब कैप्टन और वाइस कैप्टन की आपको सभी टीम में कौन सी चॉइस है, डेविड वार्नर, लिविंगस्टोन, शिखर धवन, ये तीन तो आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन की चॉइस है। उसके बाद शार्दुल ठाकुर भी आपके लिए बेस्ट चॉइस हो सकती है कैप्टन और वाइस कैप्टन की। इसके अलावा जो टीम पहले फील्डिंग करे उसके बॉलर को आप वाइस कैप्टन बना सकते हो, जो फास्ट बॉलर डेथ में बॉलिंग करे, तो ये आपको वाइस कैप्टन सी करना है। तो ये हमारा पहला प्रेडिक्शन है। हम दूसरे प्रेडिक्शन पर चलते हैं। इसमें मैंने मयंक अग्रवाल को ट्राई किया, पृथ्वी शॉ भी है और यहाँ पर मैंने राहुल चहर को भी ट्राई किया। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था, पृथ्वी शॉ को लेना तो राहुल चहर को भी लेना ही पड़ेगा। तो ये इस टीम का लॉजिक है। यहाँ पर एल यादव को भी मैंने ट्राई किया है क्योंकि इसकी बैटिंग आनी कन्फर्म है अगर राहुल चहर विकेट लेगा तो। तो ये दूसरा प्रेडिक्शन है। अब हम अपने तीसरे प्रेडिक्शन पर चलते हैं। ये तीसरा प्रेडिक्शन है। इसमें भी तीनों टीम में मैंने डेविड वार्नर को कैप्टन बनाया है, मयंक अग्रवाल है, शरद यहाँ पर शिखर धवन है और लिविंग स्टोन को मैंने वाइस कैप्टन बनाया, खलील अहमद है, कुलदीप यादव है, शार्दुल ठाकुर है। इसमें खलील अहमद को ड्रॉप करके यहाँ पर अक्षर पटेल को ले सकते हो। तो ये इस टीम में आपको करना है। अब हम चौथी टीम पर चलते हैं जो कि आपको मेगा grand league के लिए इम्पोर्टेंट हो सकती है, क्योंकि मेगा grand league आपको ऐसी टीम से जीत जीतना पड़ता है। ये यूनिक टीम है, कैप्टन और वाइस कैप्टन यूनिक है। यहाँ पर शार्दुल ठाकुर को कैप्टन बनाया, वाइस कैप्टन शिखर धवन को। अब शार्दुल ठाकुर को मैंने कैप्टन क्यों बनाया, क्योंकि मैंने यहाँ पर दोनों ओपनर को ट्राई किया और शार्दुल ठाकुर ऐसे टाइम पर बॉलिंग करने आता है जब पावर प्ले के बाद में बॉलिंग करेगा तो आपको इसका विकेट भी लेगा, इसका भी लेगा, प्लस एक विकेट और लेगा। साथ में यहाँ पर मैंने तीन तीन बॉलर को ट्राई किया तो इसकी बैटिंग भी आना कन्फर्म है, क्योंकि यहाँ पर मैंने यहाँ से पृथ्वी शॉ को ड्रॉप किया किया है, तो इसलिए अगर बैटिंग आई तो बैटिंग से भी आपको ये पॉइंट दे सकता है। तो ये इस टीम का लॉजिक है। Vice captain Shikhar Dhawan, Livingstone, David Warner, इनको आप वाइस कैप्टन बनाकर अपनी तीन चार टीम बना सकते हो और कैप्टन शार्दुल ठाकुर को ही बना बने रहने देना। अगर आप मेगा grand league जीतना चाहते हैं तो आपको ऐसी ही टीम बनानी पड़ेगी। तो दोस्तों ये मैंने चार कॉम्बिनेशन बताए हैं, इन्हीं चार कॉम्बिनेशन में आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन रोटेट करके अपनी मल्टीपल टीम बनानी है। और दोस्तों एक दो प्लेयर को अपने दिमाग से भी एडजस्ट कर लेना, क्योंकि कॉपी पेस्ट करोगे तो कॉपी पेस्ट ही बनकर रह जाओगे। तो ये था हमारा आज का video. Video पसंद आए तो video को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में। Video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।